तो एक इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको फ़ोनपे के बारे में बताना चाहता हूँ। अगर आप फ़ोनपे को इस्तेमाल करते हो और कभी से कभी भी हो सकता है कि गलती से आपका पैसा कहीं दूसरे अकाउंट में चला जाए, आपका कुछ पैसा आपकी गलती के कारण ही कहीं और चला जाए, ठीक है। ऐसे में आप फ़ोनपे कस्टमर केयर को कॉल करते हो, लेकिन इसके चलते ही जो है लोगों का लाखों रुपया bank account से लूटा जा रहा है। कैसे लूटा जा रहा है इस बात को आप ज़रूर समझ लीजिए, ताकि आपके साथ ऐसा कोई भी चोरी वाला घटना ना घटे। होता क्या है कि जब कभी भी आपका पैसा गलत अकाउंट में चला जाता है तो refund लेने के लिए आप गूगल पर जाके customer care number search करते हो, फ़ोनपे का कस्टमर केयर। आप लिखोगे गूगल पर जाके फ़ोनपे customer care number, तो होता क्या है कि कुछ फ्रॉड लोगों ने अपना गूगल पर ऐड को चला रखा है फ़ोनपे customer care number से। तो जब भी आप सर्च करते हो उन फ्रॉड लोगों का नंबर वहाँ पर डिस्प्ले होने लगता है सबसे ऊपर में। आपको फ़ोनपे का जो ऑफिशियल customer care number है वो नहीं, वो तो बाद में शो होता है, सबसे पहले उनका फ्रॉड नंबर शो होने लगता है। तो आपको लगता है कि यही वाला जो नंबर है यही सही है, इस पर ही हमको कांटेक्ट करना चाहिए। जैसे ही आप उस नंबर पर कॉल करोगे वहाँ से बोला जाएगा कि हाँ आप बिल्कुल सही जगह कॉल किए हैं, हम फ़ोनपे कस्टमर केयर से बात कर रहे हैं। आप अपना प्रॉब्लम बताओगे कि भाई हमारा पैसा लॉस हो गया है, किसी अकाउंट में चला गया है या जो भी प्रॉब्लम है आप उनको बताओगे, तो वो बोलेंगे आपसे कि हाँ हाँ बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, हम आपका पूरा पैसा refund कर देंगे दो मिनट के अंदर। जैसे जैसे हम आपको बताएंगे वैसे वैसे करते जाइए। वो फ्रॉड लोग आपको इंस्ट्रक्शन देंगे, समझें, और आपका जो है उन वो आपको बोलेंगे कि जैसे जैसे आपको हम फ़ोनपे पर करने के लिए कहते हैं करिएगा, तो वो आपसे आपका फ़ोनपे का जो mobile app है ओपन करवा लेंगे। उस पर चालाकी से जो है पचास हज़ार साठ हज़ार जो भी है वो अमाउंट भरवा के वो अपने फ्रॉड वाले bank account में उसको ट्रांसफ़र करवा लेते हैं, ठीक है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वो आपके मोबाइल पर एनी डेस्क या फिर टीम व्यूअर जैसे रिमोट एप्लीकेशन को इंस्टॉल करवा के आपके मोबाइल को जो है एक्सेस कर लेते हैं और फिर अपने तरीके से जो है आपके सारे डिटेल को देख के एक्सेस करके आपके bank account से पूरा पैसा अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं, समझें। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वो आपके फ़ोनपे अकाउंट पर जो है ना एक बड़ा अमाउंट जैसे कि पचास हज़ार एक लाख का रिक्वेस्ट भेज देंगे और बोलेंगे उसको क्लिक करके वहाँ अमाउंट को जो है ना आप वेरीफाई कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।
अंत तक जो है लास्ट तक ये लोग यही बोलते रहते हैं कि तुरंत आपका पैसा refund हो जाएगा, लेकिन जैसे ही उनका बात मान के आप बटन को प्रेस करते हो उनके कहे अनुसार आपके अकाउंट से सारा पैसा जो है वो निकाल लेते हैं, लूट लेते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि कस्टमर केयर सही नंबर को चुना जाए। आप अगर फ़ोनपे को इस्तेमाल करते हो तो उसके अंदर में ही कस्टमर केयर को सर्च करने का ऑप्शन होता है, या फिर फ़ोनपे के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप जो है इसके बारे में पूरा जानकारी ले सकते हो, अपना जो भी प्रॉब्लम है, समस्या है, आप बता सकते हो। या फिर जिस बैंक से भी आपका पैसा कटा है उस बैंक में जाकर आप कंप्लेन कर सकते हो, रिटर्न में सारा कंप्लेन कर सकते हो, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बिना मतलब का सर्च जब आप करोगे Google पर तो गलत नंबर को मत उठाइए वहाँ से, नहीं तो आपका लाइफ जो है पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। आपका मेहनत का पैसा जो है पूरा का पूरा जो ये लोग है फ्रॉड कर लेते हैं। एक बार पैसा चोरी हो जाएगा तो आने का गुंजाइश भी कम होगा, लेकिन फिर भी अगर चोरी हो गया है तो तुरंत देर मत कीजिए, तुरंत पुलिस में, साइबर क्राइम में इसका कंप्लेन कीजिए ताकि आपका refund हो जाए पैसा, क्योंकि इनके सारे अकाउंट, मोबाइल नंबर सब फर्जी होते हैं, इनको एक्सेस करना बड़ा मुश्किल होता है पुलिस के लिए भी। इसलिए जो भी कंप्लेन करना है जल्द से जल्द करें ताकि वो अकाउंट को अपना जो है खाली करने से पहले पकड़ा जाए, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं, कुछ अपना प्रॉब्लम बताना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कीजिए कॉल मी फॉर ऐप पर। इसका पूरा डिटेल जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं, मैं डाल दूंगा, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।